Hello friends, this is Manahi here. Welcome back into the Waihew channel, easy way. दोस्तों, आज की वीडियो में जानने वाले हैं कि कुडलर पे हम Multiple Skin यानि एक Skin पे हम multiple Skin कैसे यूज़ करेंगे जाफरेंस लिखिए उसके पहले मैं आपको बता दूँ कि आप चाहें तो एक स्क्रीन पे मल्टिपर स्क्रीन ने बलकी हजारों स्क्रीन आप यूज कर सकते हो जैसे कि मैं आपको बताऊं कि आप यहाँ पे कोडलर पे या फिर एपी बिल्लर या थंगेवल कहीं पे अभी आप बनाते हो तो आपको मैक्सिमम लेमिट जो स्क्रीन की होती है भी आपको दस ही होती है जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो मैं आप कोडलर पे यहां पर 10 इसकिन मैंने्ट कर लिया देखने आप यह आप यहां आपको 10 सक्रीन होंगगे जैसे है मैं 11 सक्रीन के यहां पर क्लिक करता हूं तो आपको यहां पर वार्निंग सो जाता है यह कहता है कि यहां पर जो लीमिट है स्केन की लगभगदस ही है लेकिन अगर आप चाहें तो 11 12 15 आप यूच कर सकते हो लेकिन इससे क्या होगा आपकी जो एप की जो जहां पर स्मूथ है जो आपका एप जो फास चलता है वह आपकी स्लो हो जाएगी और यह आपका एप किसी के डिवाइस को भी एफेक्ट कर सकता है इसलिए इनों ने 10 ही एस्क्रीन लेमिट दिया हुआ ठीक है जी तो मैं कहूँगा कि यहां पर अगर नियम से चला जाए तो आप यहां पर एक ही एस्क्रीन पर 10 15 बेस एस्क्रीन यूच कर सकते हो ठीक है फ्रेंस यह कोई वीडियो टीप सेंट्रीक नहीं है एक रियल में आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे आप यहां पर एक स्क्रीन पर मल्टीपर स्क्रीन यूच करोगे ठीक है फ्रेंस आपको पहले बता दूं कि यह वीडियो तीन टाइप में बनेगी पहले आपको मैं टैप के रूल से बताऊंगा दूसरा कर्टेगरी वाइज बताऊंगा और तीसरा मैं आपको बताऊंगा कि आपकी काटेगरी स्क्रीन पर रहेगी और सेकेंड इसक्रीन पर आपका कॉंटेंट रहेगा ठीक है न तो आज की वीडियो में हम फिर्स्ट रोल जान लेते हैं टैप वाइज हम कैसे मल्टीपर स्क्रीन यूच कर सकते हैं ठीक है यानि क्या करता हूं कि इस स्क्रीन पे हमें सबसे पहला काम क्या करना होगा मैं आपको यहाँ पे लियाओट में क्लिक कर लेता हूं ठीक है ना लट में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक होरीजेंटर स्क्रॉल एरेजमेंट ले लेना है ठीक है ना जी इसको आप यहाँ पे बटन ले लेता हूं तो just मैं यहां पर जाता हूं और बटन ले लेता हूं ठीक है जी तो यहां पर इस बटन का मैं नाम दे देता हूं यहां पर इस बटन का मैं नाम देता हूँ HTML ठीक है जी और एक और बटन ले लेता हूँ ठीक है ना यहां पर इस बटन को मैं जस्ट यहां पर एक और बटन ले लेता हूँ इसका मैं नाम देता हूँ PHP ठीक है जी और उसके बाद एक और बटन ले लेता हूँ इसका मैं नाम देता हूँ Java ठीक है जी अब देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 3 categories दिया हुआ है ठीक है न और 3 categories को में screen बनाने वाला हूँ ठीक है नहीं HTML पर क्लिक करो तो मैं HTML का content दिखाई दे PHP पर क्लिक करो तो PHP का content दिखाई दे और Java पर क्लिक करो तो Java का content दिखाई दे और इन 3 case में जब HTML पर क्लिक करो तो यह सारे चीज़ें ना दिखाई दे PHP और Java के content और PHP पर क्लिक करो तो इन दोरें के content ना दिखाई दे तो friends यहीं चीज हम one screen पर जाने वाले हैं कैसे one screen पर हम multiple screen मनाते हैं तो अब हम क्या करना है कि इन सब को यहां पर नाम देता हूं ठीक है न तो यहां पर इन सब के भी नाम में same देता हूं ठीक है न बटन को भी में HTML BTN कर देता हूं ठीक है जी अब इस पर मैं PHP को भी PHP BTN देता हूं ठीक है ची और यहां पर यहां पर जावा को में जावा BTN देता हूं ठीक है जी खुड़ वन अब हमें यहां पर इसको मैं क्या गरता हूं मैं भीर्ट को फिल कर दो कुख न पयां पिझो सब्सेति हैं सबस्पारेंद होography, और यहां पर जावा को भी आप विर्द को सब इसा दिखाई देने लगा धी आप फिल्यान ुख सकते हैं यहीं रहने देता हूँ अब यह हो गया हमारा मेनू ठीक है ना जिसा कि आप यहाँ पर इसे काटेगरी भी बोल सकते हैं उसके बाद से अब आपको एसकें के लिए क्लिए क्या करना है तो भी मैं आपको बतायता हूँ आपको जश्ट यहाँ पर लियाउट में जाना है तो यहाँ यहाँ पर इजे लेना है तो यहाँ पर रेजमिन अपर इसको ड्रै करके यहाँ पर रख दीजिए अब इसमें आपको क्या करना है यही आपका क्या होगा तो यहाँ पर मैं इसका नाम दे देता हूँ hdml screen पर स्क्रीन यहाँ पर इसकर में यह लिए होगा ठीक है न जी यह HTML screen के लिए हमारा हो गया ठीक है मैं यहाँ पर OK कर देता हूँ अब मैं इसकी width और height को fill parent कर दूँगा ठीक है गुट और यहाँ पर width को भी fill parent कर देता हूँ ताकि इसके अंदर जो भी हम content दालेंगे friends वो सारे का सारा हमारा scroll level होगा देख रहे हैं न बिल्कुल screen की तरह filling आएगी ठीक है जी तो यहाँ पर फिलाल में आपको एक label देता हूँ ताकि मैं जब भी इस पर click करूँ तो हमारा दिखाई दे और समझ में भी आए तो यहाँ पर user interface में जाता हूँ और यहाँ पर label ले लेता हूँ गूट अभी इस label को मुझे center में लाना है तो जाश्ट ऊपर की तरफ जाओंगा ठीक है न मैं center ले लेता हूँ ठीक है यहाँ पर मैं कुछ लीख लेता हूँ यहाँ पर 80 कर देता हूँ ठीक है जी अब आपको काम क्या करना होगा इसको select करने के बाद जस्ट आपको बैक जाना है ठीक है आप देख सकते हैं जो html screen लिखा हूँ इसके अंदर यह level है ठीक है न तो इसको आपको select करने के बाद जस्ट आपन करने के बाद आपको ध्यार रहे है कि आपकी visibility अब off हो चुकी है ठीक है अब हमारा next काम क्या होगा इसको आप मिनिमाइज करेंगे तर पता चलेगा कि हाँ आपका जो लेबल है इसके अंदर है इसलिए यहां पर on off एनी मिनिमाइज यहां पर on भी हो सकता है दिख रहे है न उसके बाद से आपका second काम क्या हुआ कि आपको फिर से आपको जाना है लेयाउट में लेयाउट में जाने के बाद आपको यहां पर फिर से vertical score arrangement लेना है इसको आपको नाम दे दीजिए जस्ट यहां पर php screen गुट अब आप यहां पर इसको ok कर लिजिए इसकी width or height को आप यहां पर fill parent कर दीजिए good one इसके अंदर मैं एक level डाल देता हूँ इसको मैं center करता हूँ center करने के लिए आपको जस्ट जिस screen का नम आपने दिया हो ना जस्ट इसको select करने के बाद आपको यहां उपर की तरफ जाना आप दिख सकते हैं आपको मैंने का select किया हुआ है यहां पर मैं इस पर नाम लिख देता हूँ ठीक है न यहां पर php screen देता हूँ ठीक है जी ओके अब उसके बाद से हमें क्या करना होगा कि जस्ट मैं फिर से इनको select करने के बाद इनको भी मैं हाइड कर देता हूँ जस्ट मैं यहां पर visibility को हाइड कर देता हूँ उसके बाद अब आपको क्या करना है आपकी थर्ड नमर नहीं जावा की ठीक है फिर से आपको वहीं काम करना है कि जस्ट यहां पर layout में जाना है और लेट में जाने के बाद यहां पर vertical score arrangement ले ले लिजे और यहां पर screen पर इसे छोड़ दीजे ठीक है फिर से आपको height यहां पर fail parent रख दीजे width को आप fail parent रख दीजे ठीक है न यहां पर एक label रख दीजे just एक label ले लिजे ठीक है जी और यहां पर आप इसको दे सकते हैं जावा screen नाम दे सकते हैं okay पर click कर दीजे ठीक है जी अब आप इसको centerize कर लिजे good label को select करके add in pixel कर लिजे और यहां पर अप लिख दीजे जावा screen ठीक है यह हो गया अब हम इसको hide कर लेते हैं यह पूरा का पूरा इस स्कॉलरेजमेंट को लेगर के hide कर देते हैं visibility of तो friends मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं क्या आप देख सकते हैं यहां पर मैंने एक horizontal score arrangement लिया है जिसके अंदर HTML PSP Java मैंने दिया हुआ है आप देख सकते हैं यह ठीक है ना आप इसको मैं minimize करूं तो इसके अंदर क्या है PHP यहां पर HTML PHP Java ठीक है जी उसके बाद से मैंने एक और यहां पर वर्टिकल score arrangement लिया था आपको मैं यहां पर दिखा दूँ आपको layout में मिल जाएंगे जस्ट यहां पर जाएंगे वर्टिकल score arrangement लिया था मैंने ठीक है ना इसका मैंने नाम दे दिया है जस्ट मैं नीजे की तरफ से आता हूँ HTML screen मैंने दिया है एक का उसके बाद से PHP screen और Java screen ठीक है ना अब मैं काम करने वाला हूँ कि जैसे मैं HTML पर क्लिक करूं तो हमारा HTML screen दिखाए दे PC पर क्लिक करूं तो PHP screen दिखाए। और Java पर क्लिक करूं तो Java screen दिखाए दे अगर इन त्याएं को मैं फिरिंस ओन रखता हूँ अगर मैं इनकी visibility 10C-1 रखता हूँ तो फिर रहां यह तीनों को यह uBi ambassador राटे हो यह आपको दिखा देता हूँ अदेख सकते हैं मैंने तीनों को on किया तो इतीनों को मेरे एक ही राटेहaide तो इसी बसन में आगर आप इनकी possibility on पर दिखाए देंगे तिकाना लेकिन हमें एक ही स्कीन पर एक मल्टीपल स्कीन की तरफ विउ देना है तो चलिए अब मैं हम सब को हाइड कर देता हूं ठीक है जी हाइड कर दिया और इसे भी में हाइड कर देता हूं यहां अब सब्सक्राइट चलते हैं बॉक्स वाले पांट में तो यहां भी हम आते हैं भॉक्स पर किकशल लीमट van bulky यह इसके बाद आपके भटन फर किली कर तो थकten अभी में पडेन अभीड टो अब क्लिक करें तो क्या होगा वो क्या करेगा तो html का जो content है उसको विजिवल कर देगा तो मैं यहां पे इस पे मैं क्लिक कर लेता हूं नाम दिया हुआ है इसके बाद में यहां से यह जस्ट विजिवल वाले आपको ले लेगा पर कोई भी लेगा जाएंगे तो आपको यहां पर मैं थोड़ा सब नीचे कर लेता हूं समझाने के लिए इसके अंदर आप किलिक करेंगे था आपको कि विजिवल का ओफ्षन आ जा इसकी visibility true हो जाए तो मैं इसे यहां से drag करके यहां पर drop कर लेता हूं अब आपको main काम क्या है कि जब हम यहां पर html पर click करें तो हमारा html का जो screen है वो दिखाई देने लगे ठीक है जी सेम यहीं काम मैं करना वाला हूं जब हम php पर click करें तो क्या हो ? PHP वाला दिखाई देने लगे तो चलिए यहां पर आपको जाना है इसकी visibility को आपको true कर देनी है तो just यहां पर visible ले लेना है और इसे को copy करके यहां पर true कर देजिए ओक्य जी आप आपको एक और काम करनी है जवाप यहीं काम आपको जवाप करना ठीक है जी यह good ठीक है जिस्ट आपको यहां पर जवा ले लेनी है ठीक है जी और यहां से कोई भी ले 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 जी good one and then visible यहां से मैं true कर देता हूं good अब friends आपको थोड़ी से सोच के लाइने है यहां पर ठीक है न अब ध्यान देजिए का जैसे आप HTML बटन पर क्लिक करोगे तो आपका HTML का जो screen वो क्या दिखाई दने लएगा ठीक है ना और जावा पर क्लिक करोगे तो PHP दिखाई दने लएगा लेकिन यह तीनों आपको एक ही screen पर है तो यहां पर जब यह ही visible होगा तो यहां पर देखना ना एक यह तिनों विजिवल है तो इस situation में हम क्या करेंगे कि जब यह visible हो तो यह दोनों Hide रहे तो आप Copy कर लीजिए जस्ट यहां पर रख दीजिए इनको आप Copy कर लीजिए और यहां रखे लीजिए और इनकी visibility को false कर दीजिए ठीक है ना यानि जब यह screen visible हो तो यह दोनों hide रहे ठीक है ना अब उसी decision में क्या करना है कि जब यह visible हो तो यह दोनों hide रहे यानि PHP और HTML hide रहे तो यहाँ पर मैं HTML को यहाँ पर गुड़ एस्टी जावा स्टेमेल दन पीजब यानि जब यह screen visible रहे यह false रहे हमारा ठीक है जी उसके बाद से यह true रहे तो यह दोनों false रहे हमारा ठीक है आप देख सकते हैं PHP जब true हो तो HTML भी false हो और इसे आप कर दीजिए जावा जावा भी आपका false हो तो आपके हो गया देख सकते हैं HTML जब click करूं तो HTML true है हमारा ने दिखाई दे उस situation में जावा और PHP ना दिखाई दे ठीक है ना उसके बाद से में जाव पर जब click करूं तो Java दिखाई दे और HTML PSP ना दिखाई दे उसके बास में PSP पर जब click करूं तो यहां पर PSP दिखाई दे ठीक है ना और बागी दोनों ना दिखाई दे अब रही बात हमारी live test करने की तो सबसे पहले हम चलते हैं designer वाले पार्ट में ठीक है ना देखिए फ्रेंस यहां पर आपको कुछ इस तरह से है अब यहां पर test पर में reset कर लेता हूं और यहां पर campaign कर लेता हूं तो companion यहां पर code हमें में मिल जाता है मैं इससे copy कर लेता हूं और मैं चलता हूं लाइब test application मेरा ओन है यहां पर मैं control भे कर देता हूं यहां पर paste कर लेता हूं और यहां पर click करके run कर देता हूं तो देख सकते हैं हम यहां पर लाइब हो गया ठीक है ओप कलिक करता हूं अब देख सकते हैं टैरीमीलट स्क्रीन मेर यहां गया और प्प ओढ़न मैं नहीं है अब जैसे प्प पडेको कलिक करूंगा तबर प्प कलिक आगया हुट है यह घीआ इस तरह में multiple screen use कर सकते हो friends, बहुत ही easy तरीके से, ठीक है friends, तो यह होगे आपका tab layout view में multiple screen use करना, ठीक है यह आपका scroll arrangement में है, तो आप जितना चाहिए, यहाँ पर scroll arrangement use कर सकते हो, ठीक है जी, यहाँ पर मैं आपको दिखायता हूँ, एक और यहाँ पर button डालके, आपका scroll arrangement कैसे काम करता है, तो मैं यहाँ पर एक button दे देता हूँ, friends ही सबस्काहिए, मैंने दो button यह पर पर पेस्ट कर दिया है, आप देख सकते हैं, एक दो, तीन, चार, पाँच बटन हो किए तो चले हम देखते हैं, live में आप देख सकते हैं, यहाँ यहाँ यह पर यहाँ